Hi and welcome to the data structure course using C++. इस सेशन पे हम एक वेरिएंट डिस्कस करेंगे Queue डेटा स्ट्रक्चर्स का, जिस तरह हमने पहले सेशन पे Queue data structure को पढ़ा था, वो वेरिएंट है Double-ended queue. तो वीडियो फर्दर कंटिन्यू रखने से पहले हाईली सजेस्ट कि प्रीवियस सेशन पे जहाँ पर हमने Queue डेटा स्ट्रक्चर्स के बेसिक को जाना और कितने तरीकों से वनीला फॉर्म ऑफ Queue को क्रिएट किया जा सकता है, वो सारी चीज़ें डिस्कस की हों, वो आपने ज़रूर देखा हुआ हो, क्योंकि उसी के बिहाफ पर यह सेशन कवर करना हमारे लिए आसान रहेगा। तो इससे रिलेटेड प्रीवियसली तमाम वीडियोज़ मेरे यूट्यूब चैनल पर हैं। Fahad Hussain C S से सर्च करने के बाद आप मेरे प्लेलिस्ट पर आएंगे, यहाँ पर डिफरेंट डिसिप्लिन की वीडियोस मौजूद है, वीडियोज़ वॉच कर सकते हैं, जबकि कंटेंट रिलेटेड मटीरियल मेरे blog fahadhussaincs blogspot dot com पर है। तमाम मटीरियल को फ्रीली डाउनलोड करके यूज़ किया जा सकता है। तो चैनल पर अगर नए हो, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो ज़रूर करें, ताकि इसी तरह की चीज़ें आप बर वक्त के साथ सीखते रहें। तो हमने प्रीवियस सेशन पे जहाँ पर हमने Queue डेटा स्ट्रक्चर्स को अंडरस्टैंड किया था और हमने जाना था कि First-In-First-Out principle पर ये Data structure use होता है और ये इसका एक वेरिएंट है जिसे डबल या फिर Double-ended queue कहा जाता है। विच मीन वनीला फॉर्म पर हमने देखा था कि हम राइट हैंड साइड से डेटा को इंसर्ट करते हैं और लेफ्ट हैंड साइड से अगर मैं एरे रिप्रेजेंटेशन पर बात करूं तो हम डेटा को डिलीट करवा पा रहे थे, ठीक है। तो इस वे से डेटा इंसर्ट होता था और अगर हम इसे एक डमी फॉर्म पर यहाँ रिप्रेजेंट करें तो ये डेटा इंसर्शन के लिए था, ठीक है। हम यहाँ से डेटा को इंसर्ट कराया करते थे और ये वो साइड होती थी जहाँ से हम डेटा को डिलीट कराया करते थे। तो डिलीट जो एरिया होता था या जो डेटा होता था वो First-In-First-Out principle पर था, तो इसे हम फ्रंट से रिप्रेजेंट करते थे। और रेयर वो डेटा होता था जहाँ तक हमारा Queue data structure फिल होता था। फॉर एग्जांपल इस एरे के साइज के मुताबिक अगर वैल्यूज़ यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी है, तो ये रेयर को रिप्रेजेंट कर रहा होता है। फ्रंट हमेशा कांस्टेंट रहता है, रेयर मूव करता है। तो डबली एंडेड में या वेरिएंट ऑफ Queue के अंदर क्या हुआ, जिस वे से हम डेटा को सिर्फ इंसर्ट करवा रहे थे उसी वे से डेटा को डिलीट भी कराया जा सकेगा, जिस वे से हम डेटा को डिलीट करा रहे थे वहां से हम डेटा को इंसर्ट भी करवा सकेंगे। That is a variant form. इससे फायदा ये होगा कि First-In-First-Out principle पे हम डेटा पे सिर्फ और सिर्फ फर्स्ट वाले डेटा को डिलीट कर सकेंगे, लास्ट वाले डेटा को डिलीट नहीं कर पा रहे थे, ठीक है। यानी लास्ट वाले के लिए ज़रूरी है कि फर्स्ट से लेकर तमाम तक वैल्यूज डिलीट हो तभी लास्ट की बारी आई। लेकिन इसके वेरिएंट से फ़ायदा ये हुआ कि अगर वैल्यूज़ कुछ इस तरह से इंसर्टेड है, फॉर एग्जांपल, ठीक है, हम सिक्स तक रिप्रेजेंट करते हैं तो इस वक्त सिक्स रेयर को रिप्रेजेंट करेगा। इस इमेज पे रेयर लास्ट पे सिर्फ इसलिए दिखाया जा रहा है कि इसका मतलब हुआ लास्ट वैल्यू तक रेयर रहेगी। वैसे तो जहाँ तक डेटा इंसर्टेड होता है वही रेयर को रिप्रेजेंट करता है। तो इस वक्त अगर मैं डेटा को डिलीट कराऊं वनीला फॉर्म से तो सिर्फ ये वाली वैल्यूज डिलीट हो सकती है, ठीक है। लेकिन डबली पे ये हुआ कि मैं वन को भी डिलीट करा सकता हूँ और सिक्स को भी डिलीट करा सकता हूँ। तो इस तरह से दोनों वे से डेटा ना सिर्फ इंसर्ट हो रहा है बल्कि दोनों वे से डेटा डिलीट भी हो सकता है।
तो इससे ये फ़ायदा ये हो जाएगा कि ये इस सिक्स को डिलीट करने के लिए ना कि मुझे यहाँ से यहाँ तक तमाम वैल्यूज़ को ट्रैवर्स करते हुए डिलीट करना हो और फिर सिक्स की बारी आए, हम वेरिएंट फॉर्म पर इन चीज़ों को इंटीग्रेट कर सकते हैं। ठीक है, लॉजिकली कोड के लिए एक लॉजिक ये है कि आप दोनों वे के लिए सेपरेटली फ्रंट और रेयर क्रिएट कर लें, या फिर बेस्ड ऑन द रिक्वायरमेंट जब आप पुश राइट हैंड साइड से कर रहे हैं, ठीक है, वैसे हम सेपरेटली कोड पे देखेंगे कि मैं दो तरीकों से डेटा को इंसर्ट करवा रहा हूँ। एक तो ये है कि मैं आ, इस एरिया से, अगर मैं इसे रफली कहूँ कि राइट साइड है तो राइट से मैं डेटा को इंसर्ट करा सकता हूँ, और इसी तरह से लेफ्ट से भी डेटा इंसर्ट करा सकता हूँ। इसी तरह से राइट से डेटा को डिलीट करा सकता हूँ और लेफ्ट से भी डेटा को डिलीट करा सकता हूँ। तो ये इस तरह के फंक्शंस बनकर हम इंटरचेंजेबली इसी फ्रंट और रेयर को इस्तेमाल कर सकते हैं, या फिर आप लॉजिकली चाहें तो दोनों के लिए अलग अलग फ्रंट और रेयर वेरिएबल लेकर भी यूज़ कर सकते हैं। वैसे तो हम जब Queue को क्रिएट करते हैं तो उसके मल्टीपल वेज हो सकते हैं, जो कि हम प्रीवियस सेशन पे जान चुके हैं, और आप उनमें कोई भी तरीका इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन इस सेक्शन में हम कोशिश करेंगे कि दो बेस मेथड को हम ज़रूर डिस्कस करें। ये दो बेस मेथड क्या-क्या होंगे? सबसे पहले तो हम कस, कस्टम मैनर पे, जिसमें हम सारे मेथड्स को उससे क्रिएट करेंगे, वो वो यूज़ करेंगे, और उसके बाद हम स्टैंडर्ड लाइब्रेरी का इस्तेमाल करेंगे जो हमारे काम को बहुत आसान बनाता है। By using a queue library हम आ, अपने Queue data structures के तमाम फंक्शंस को कॉल करते हुए उसे यूज़ कर सकते हैं। होप यू अंडरस्टैंड कि Double-ended queue क्या है, वो किस तरह से वर्क कर रहा होता है। कोड देखेंगे और उसके बेस को ज़रा हम जब रिकॉल करेंगे बेसिक Queue के, तो वो समझना हमारे लिए मज़ीद आसान रहेगा। Queue कोड पे चलते हैं। तो ये हमारा बेसिक Queue है डबली एंडेड का, जिसमें हमने एरे को यूज़ किया हुआ है। वैसे आप चाहें तो Linked List से भी क्रिएट कर सकते हैं। तो हमने सबसे पहले क्या किया, एक Deque की क्लास बनाई, ठीक है, आ, और उसके अंदर हमने एक एरे क्रिएट किया जो एक मैक्सिमम साइज़ को रिप्रेजेंट करेगा जो कि हंड्रेड है, और दो वेरिएबल बना लिए फ्रंट और रेयर के नाम से। Deque जो कंस्ट्रक्टर है उसमें मैंने फ्रंट और रेयर दोनों को माइनस वन दिया है। ये हम पहले, पहले वाले सेशन पे भी जान चुके हैं, ठीक है, कि इसका मतलब ये है कि इस वक्त आपकी Queue में कोई भी वैल्यूज़ मौजूद नहीं है। इस एम्प्टी की चेकिंग के लिए मैंने कहा कि अगर हमारा जो इज़ एम्प्टी फंक्शन है वो ट्रू उसी वक्त रिटर्न करेगा जब फ्रंट और रेयर दोनों की वैल्यूज़ माइनस वन, इसका मतलब है जब ये दोनों माइनस वन होंगे तो आपका जो Queue है वो ब्लैंक होगा। इसका मतलब है is empty function true return होगा उस वक्त, वगरना हमेशा फॉल्स होगा। इस फुल का मतलब ये है कि जो साइज ऑफ द एरे है वो फ्रंट के बराबर हो जाए, ठीक है। अब ये लॉजिकली किस तरह से प्रूव की जा सकती है, मैं इसे भी प्रूव करके दिखा देता हूँ कि ये इस फुल ट्रू कब होगा। तो इसे हम इस तरह से समझते हैं कि बेस्ड ऑन दिस लॉजिक जो अभी हमने कोड एग्जांपल देखी है, इसमें जो हमारे पास मैक्स साइज था एरे का वो हंड्रेड था, ठीक है, और हम जानते हैं कि फुल होते वक्त इस जीरो इंडेक्स से जब मैं वैल्यूज़ को लेकर चलूँगा तो एरे की वैल्यूज़ 99 पे फुल हो जाएगी, वही रेयर की वैल्यूज़ होगी क्योंकि मैं फंक्शन को ट्रू रिप्रेजेंट कराना चाहता हूँ। तो हंड्रेड नाइन्टी नाइन प्लस वन हंड्रेड हो जाएगा, हंड्रेड को हंड्रेड से डिवाइड किया जाए तो रिमेनिंग वैल्यूज़, रिमाइंडर की वैल्यूज़ आएगी जीरो, और बिहाफ ऑफ दिस उस फंक्शन पे जो फ्रंट होगा वो जीरो को रिप्रेजेंट करेगा। क्यों? क्योंकि जब वैल्यूज इंसर्टेड होती हैं तो माइनस वन उस वक्त होता है जब कोई भी वैल्यूज ना हो, और माइनस वन से वो वन जीरो उस वक्त होगा जब पहली वैल्यूज इंसर्ट हो जाएगी। तो जब आपका एरे फुल है तो जाहिर सी बात है पहले इंडेक्स में जरूर वैल्यू होगी, और ये कंडीशन इस वक्त क्या हो जाएगा, ट्रू। यानी हंड्रेड को जब हंड्रेड से डिवाइड करेंगे तो रिमेनिंग वैल्यूज जीरो ही आएगी। तो इसका मतलब ये हुआ कि इस ट्रू कंडीशन पे, यानी इसकी ट्रू पर हमारा जो एरे है जो हम एज अ क्यू इस्तेमाल कर रहे हैं वो होप यू अंडरस्टैंड कि ये कॉन्सेप्ट क्या है। ओके, उसके बाद है हमारे पास बेसिक वो फंक्शन जिस पे हमारा क्यू रिप्रेजेंट होता है, वो है फ्रंट पुश, ठीक है, या पुश फ्रंट। तो इसका मतलब ये हुआ कि फ्रंट साइड से हम डेटा को पुश कर रहे हैं, ठीक है, एक बैक साइड है और एक फ्रंट साइड है, ठीक है। तो फ्रंट साइड को मैंने राइट हैंड कह दिया है और बैक साइड को मैं लेफ्ट साइड कह रहा हूँ, ठीक है। तो पुश बाय फ्रंट, तो हमने सबसे पहले ये चेक किया कि अगर फंक्शन फुल है तो आप डायरेक्ट, इस फुल फंक्शन का मतलब ये हुआ कि हमारा एरे फुल है तो डायरेक्टली मैं रिप्रेजेंट करा दूंगा, अदरवाइज चेक करो कि एम्प्टी है। अगर फंक्शन एम्प्टी है तो फ्रंट और रेयर दोनों को जीरो असाइन कर दो, ठीक है, अगर एम्प्टी है तो। अदरवाइज क्या करो कि फ्रंट की वैल्यू में से एक माइनस करके मैक्सिमम साइज उसमें ऐड करके मैक्स से उसको डिवाइड करके रिमेनिंग की वैल्यूज फ्रंट पे लाके सेव कर दो। ये लॉजिकली मैं इसलिए कर रहा हूँ ताकि जो वैल्यूज पुश होगी उसके बाद फ्रंट हमारा अपडेट हो और वो फ्रंट की वैल्यूज एरे में पास होगी और उसी इंडेक्स पर जाकर वो डेटा सेव हो जाएगा जो डेटा मैं इंसर्ट कराना चाह रहा हूँ, ठीक है। Very simple, I am explaining you from here. For example front एक एज अ वेरिएबल तो यहाँ पर मौजूद है जीरो, ठीक है। अब वो जो भी प्रोग्रामिंग अभी हमने लॉजिक देखी उससे फ्रंट की वैल्यूज फॉर एग्जांपल हो गई फाइव। तो अब मैं एरे ऑफ फाइव जब लूंगा तो इसका मतलब ये हुआ कि array of five one two three four and five यहाँ पर हुआ, तो यहाँ पर वो डेटा आकर सेव हो जाएगा या इंसर्ट हो जाएगा जो आप इंसर्ट कराना चाह रहे हैं। क्यों? क्योंकि मैं राइट हैंड साइड से जा रहा हूँ, तो राइट हैंड साइड पे ये values according to the logical condition इसकी आ रही है क्योंकि आपका डेटा यहाँ तक फिल्ड है, यहाँ तक फिल्ड है, ठीक, क्योंकि मैंने एजम्पशन यहाँ पर यूज की, तो यहाँ पर वो वैल्यूज आके सेव हो जाएगी। दैट्स ग्रेट, ठीक है। तो हमने फ्रंट को मूव नहीं किया बल्कि फ्रंट को एज अ वेरिएबल इस्तेमाल करके यहाँ पर वैल्यूज को फिल करवाया, राइट। ये हो गया पुश फ्रॉम फ्रंट। अब यही डेटा पुश कराना है फ्रॉम द बैक साइड, ठीक है। तो बैक पर हम क्या कर रहे हैं, मैंने कहा कि अगर डेटा फुल है तो डायरेक्टली बता दो डी क्यू फुल है, अदरवाइज एम्प्टी है तो रेयर और फ्रंट दोनों को जीरो कर दो। पकड़ना, वहां पर मैं फ्रंट यूज कर रहा था वेरिएबल और यहाँ पर मैं रेयर यूज कर रहा हूँ, तो रेयर को सेम लॉजिक के साथ मैंने सॉल्व किया, ठीक है। बाकी आप ड्राई रन करके भी इसे देख सकते हैं, वही वैल्यूज यहाँ पास की और डेटा वहां पर फीड करा दी, यानी अब ये इस डायरेक्शन से मूव होकर इस डायरेक्शन पर आ जाएगा और यहाँ से डेटा को इंसर्ट करेगा, ठीक है। और ये कंडीशन हम दोनों चीजें चेक कर रहे हैं पहले ही कि क्या वो एम्प्टी है या फिर फुल है, तो जब तक ये दोनों कंडीशन से वो पास नहीं होगा उस वक्त तक डेटा को वो इंसर्ट नहीं कर पाएगा, ठीक है, क्योंकि ये जब तक चीजें नहीं होंगी उस वक्त तक इस एरे के अंदर डेटा इंसर्ट नहीं हो पाएगा, ठीक है।
ये चीज़ें चेक हो गई तो दोनों तरफ से हमने डेटा को इंसर्ट कर लिया। अब दोनों पार्ट से मुझे डेटा डिलीट करना है, तो अगर मैं फ्रंट से डेटा डिलीट करना चाह रहा हूँ, एम्प्टी है तो डिलीट नहीं होगा, ठीक है, वगरना assuming minus one represent an error और एम्प्टी डी क्यू, ठीक है, तो मैंने माइनस वन यहाँ पर रिटर्न करा। That's a very basic logic के यहाँ पर रिप्रेजेंटेशन इस लॉजिक की नहीं हो सकती। अदरवाइज फ्रंट के अंदर और रेयर के अंदर जो वैल्यूज है उनको मैच करो कि ये दोनों सेम, और दोनों सेम होने का मतलब क्या है, दोनों सेम होने का मतलब है या तो एक वैल्यूज है या ब्लैंक है, क्योंकि ब्लैंक होते वक्त माइनस वन माइनस वन दोनों में, और जब पहली वैल्यूज इंसर्ट होती है तो दोनों ही जीरो पर होते हैं, ठीक है। बेस्ड ऑन दिस कंडीशन आप क्या करो, डेटा लो और जो फ्रंट की वैल्यूज है, जो फ्रंट की वैल्यूज है उस एरे इंडेक्स में जाओ और वैल्यूज डेटा वेरिएबल में सेव करो। फिर फ्रंट में और रेयर में दोनों में माइनस वन सेव करो, ठीक है, क्योंकि एक ही वैल्यूज है, एक ही वैल्यूज है तो वही डिलीट हो गई, तो जब वही डिलीट हो गई तो हम जीरो से कहाँ पर आ गए, माइनस वन पर आ गए, और वो डेटा रिटर्न करा। अदरवाइज यानी फ्रंट और रेयर एक दूसरे के बराबर नहीं है, तो उसका मतलब ये हो गया कि for example front values zero index में वन मौजूद है और रेयर काफ़ी आगे जाकर टेंथ एलिमेंट में मौजूद है, तो there is a huge difference, ठीक है। तो बेस्ड ऑन दिस आप डेटा जो वेरिएबल पास किया जा रहा है, जो हमारे पास डेटा है इंटीजर वेरिएबल, उसमें फ्रंट की वैल्यू सेव करो, क्योंकि मैं पॉप कर रहा हूँ, ठीक है, लेफ्ट साइड से, तो फ्रंट की वैल्यूज लेते हुए मैंने फार्मूला अप्लाई किया और उसी वैल्यू को डिलीट करा के रिटर्न करा, ठीक। सेम लॉजिक अब मैं बैक साइड से यूज़ करूँगा, तो पुश या पॉप बैक के अंदर क्या हुआ, सेम लॉजिक इस्तेमाल हुआ, बस देखो बिल्कुल सेम लॉजिक है यहाँ तक, ठीक है, लाइन नंबर सिक्सटी थ्री। बस मैंने क्या किया अदरवाइज पे, जहाँ मैं यहाँ पे फ्रंट यूज़ कर रहा था ना, यहाँ पर मैंने क्या यूज़ कर लिया, रे, बाकी सेम लॉजिक है और उसी डेटा को मैंने फिर रिटर्न करा। तो मेजरली पॉप करना, जिसको मैं क्यू या डी क्यू कह रहा हूँ, ठीक है, बाय नेम सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे स्टैक वर्ड इस्तेमाल कर लिया गया, आप चाहे तो उस पॉप को और पुश को क्यू और डी क्यू भी कर सकते हैं, ठीक है, बाकी लॉजिक बिल्कुल सेम। उसके बाद मैंने क्या किया, मेन मेथड पे जाकर क्यू का ऑब्जेक्ट क्रिएट किया, डी क्यू का, जो मेरी क्लास का नाम था। फिर देखो मैंने दो तरीकों से डेटा इंसर्ट किया, push from front, push from back, ठीक है। अब इसको लॉजिकली समझते हैं, मैं इसको स्नैप पे भी दिखा देता हूँ आपको कि एक्चुअली यहाँ पर लॉजिकली ये काम किस तरह से हुआ, क्योंकि ये कॉन्सेप्ट बड़ा इंपॉर्टेंट है। इस vanilla form of this variant से आप किसी भी क्वेश्चन को बड़े आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। कैसे, देखो जब ये फ्रंट की बात हो रही है ना, तो इस तरह से फॉर एग्जांपल एक एरे, ठीक है, और जब आप पुश फ्रॉम फ्रंट साइड कर रहे हैं तो अज्यूम करते हैं कि ये फ्रंट साइड है, तो यहाँ से डेटा गया वन और टू हो गया। फिर इसने क्या, पुश करो बैक से, तो अब क्या हुआ, ये टू यहाँ आया, ये वन यहाँ आया और एक डेटा यहाँ पर आया। तो इस तरह से यहाँ पर पहले क्या आया था, थ्री, ठीक है, फिर उसके बाद क्या आया, फोर आ गया, तो फोर और थ्री आया, फिर टू और वन, इस तरह से ये इस तरह से सेव होना, ठीक है। अब इसी तरह से देखो डी क्यू हो रहा है, तो डी क्यू क्या हो रहा है, फ्रंट साइड से, तो जिस तरह से फ्रंट साइड से वन डिलीट हुआ, फिर टू डिलीट हो गया, फिर बैक से पुश हुआ तो बैक से फोर हुआ और थ्री हो गया। तो इस तरह से ये चारों डेटा ऐड भी हुए और चारों डिलीट भी हो गए, and that's it, that's all about.
ठीक है, तो हम इसे सेव करते हैं और उसके बाद हम इसे रन कर लेते हैं। एंड here it is, जो वैल्यूज़ डी क्यू हुई, क्योंकि हमने पुश को सिर्फ और सिर्फ या enqueue की वैल्यूज़ को डिस्प्ले नहीं करवाया हुआ है, हम सिर्फ पुश को सिर्फ और सिर्फ काउंट पे लेकर आ रहे हैं, आप चाहे तो उसको भी डिस्प्ले करा लें। तो देखो जिस तरह से वैल्यूज़, आ, पॉप हुई है ना, उसी तरह से लिखी आ रही है। पहले 2 हुई, फिर 1 हुई, फिर 4 हुई और 3, क्योंकि दोनों साइड से हो रही है ना। तो पहले मैंने पॉप सिर्फ किससे किया, फ्रंट से किया, तो फ्रंट से 2 हुआ, 1 हुआ, और बैक से क्या हुआ, 4 हुआ और 3, एंड दैट्स इट। ठीक है, सेकंड हमें फेस ये देखना था कि स्टैंडर्ड लाइब्रेरी के ज़रिए से जो काम हमने एक एक लाइन टू लाइन चीज़ें यहाँ पे लिखी हुई हैं वो कितने आसानी से हो सकती हैं, ताकि जब कंपटीशन पे एग्जाम में इस तरह के क्वेश्चन आ रहे हो, आ, तो हम इसे यूज़ करके आसानी से कर लें। तो मैंने डी क्यू, आ, की क्लास को यहाँ पर या फंक्शन को इम्पोर्ट किया है, मेन पर आकर डायरेक्टली डी क्यू जो स्टैंडर्ड लाइब्रेरी है उसका एक ऑब्जेक्ट क्रिएट कर लिया माई क्यू, और माई डी क्यू जब आप कॉल करते हो, ठीक है, एज लाइक दिस, और डॉट पास करते हो तो सारे फंक्शन आ जाते हैं जो यहाँ पर मौजूद है, जो मुझे बनाने की ज़रूरत है। ठीक, तो जहाँ से भी आप जिस चीज़ को कॉल करना चाहते हैं वो कॉल करके आप उसे यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, तो डायरेक्टली मैंने पुश फ्रंट, आ, दो दफ़ा कॉल कर लिया, पुश बैक कर लिए, डी क्यू करने के लिए मैंने डायरेक्टली ऑटो एक लूप क्रिएट कर लिया और तमाम वैल्यूज़ को जो जो मौजूद है उनको डी क्यू कर लिया। आप चाहे तो सिंपल लूप बनाकर भी कर सकते हैं। इसी तरह जिस तरह जो काम मैं, आ, फ्रंट से कर रहा हूँ वही मैंने बैक से भी कर लिया, वो दोनों चीज़ें रिप्रेजेंट हो गई, और उसके बाद डी क्यू आफ्टर पॉपिंग की तमाम वैल्यूज़ डिस्प्ले। ठीक है, ये सिंपल लूपिंग का मेथड है, तो हम इसे भी चेक कर लेते हैं। तो ये मैंने रन किया एंड here it is, देखो, आ, डी क्यू की ये वैल्यूज़ आई, पॉप किया पहले 1 और उसके बाद 3 वैल्यूज़ पॉप हुई, फिर डी क्यू आफ्टर पॉपिंग, ठीक है, तो डी आफ्टर पॉप करने के बाद जो डी क्यू की वैल्यूज़ है वो 1 3 है, वही चीज़ें 1 और 3 यहाँ पर display. So hope you understand the concept of the, uh, extension और the variant of the, uh, queue data structures, जिसमें हमने Double-ended queue देखा। Hope you understand the aspect. Uh, फिर भी अगर कोई सवाल है, कोई चीज़ समझ में नहीं आई हो तो कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताएं, कोशिश करूँगा सवाल सबको बराबर जवाब दे सकूँ। इसी तरह से जुड़े रहें, नेक्स्ट सेशन में जाएंगे तो फिर फर्दर वेरिएंट को डिस्कस करेंगे, आ, आ, क्यू के रिस्पेक्ट से थ्योरी भी जानेंगे और प्रैक्टिकल वर्क भी देखेंगे। See you there.